हेलो एब्रिवन नमस्कार कैसे हैं आप सब उमीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों आज के वीडियो में आज हम जानने वाले हैं कि बेटा होने के कौन कौन से लक्षड होती हैं क्योंकि बेटा होने के लक्षड और बेटी होने के लक्षडों को लेकर जो गर्वती महलाएं होती हैं उन्हें बहुत ज़दा कन्फ्यूजन होती हैं बहुत ज़दा डाउट भी होती हैं कि कौन से लड़का होने के लक्षड होती हैं कौन से लड़की होने के लक्षड होती हैं और क्या ये जो लक्षड होते हैं जो दिखाई देते हैं गर्वती लेकिन दोस्तों सही बात करेंगे इसकी सच्चाई जानेगे जिससे दोस्तों आपके जो डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे और आपको हमेसा जागरू करना ही हमारा उद्देशי रहता है, तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी चैनल को एक बार जरू सस्क्राइब कर लें और पास में जो आपको बैल आइकन दिखती है उसे दवाना बिलकुल भी ना भूलें जिससे की गाइस हमारी हर आने वाली वीडियो की नोडिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे चलिए दोस्तों जान लेते हैं बेटा बेटी होने के सिम्टम्स तो दोस्तों सबसे जो पहला लक्षड है वो ये है कि अगर गरवावस्ता के दौरान महला का जो चेहरा है काला होने लगे तो काफी सारी गरवती महलाएं ऐसी होती है जिनका चेहरा एक काला हो रहा है बहुत सारी पिंपल आ रहे हैं बहुत सारा जो डार्क सरकल आंखों के नीचे आ जाता है वो अगर आप में दिखाई दे रहा है तो ऐसे में चांसे सबसे ज़्यादा बेबी बॉय होने के होते हैं बहीं ऐसा माना जाता है कि अगर आपका चेहरा डोरिंग प्र काफी सारी महिलाओं के निपल भी काली हो जाती है और जो अब्रेस्टा की स्किन होती है आपकी काली होने लगती है। जितनी ज़्यादा में वो बनता है मेलिनिन नाम का जो हार्मोंस है वो जितनी ज़्यादा में बनता है उतनी ज़्यादा मात्रा में आपकी जो तचा है वो काली पढ़ने लगती है और यही इसकी बजा है तो आप समझ गए होंगे इसकी यही सचा ही है यह सिर्फ हार्मोंस के उपर ही ये चीज डिपेंड होती है आई जान लेते हैं एक और बहुती खास लक्षट के बारे में आपको सच भी बताया जाएगा देखिए माना जाता है कि काफी सारी गर्वती महलाओं को वोमेटिंग की बहुत जदा प्रॉबलम होती है अगर वोमेटिंग बहुत जदा हो छाएग जादा भी हो सकती है और नहीं भी होती है तो इस बात में भी बिलकुल भी सच्चा इनए है कि अगर आपको उल्टिंग जादा हो तो गर्ल hoगी और बीबी बॉय होगा ऐसा बिलकुल भी जरूरी नहीं होता है सिर्फ आपको अपनी प्रेग्णिशी पर ध्यान दे ये सोचिएगा कि होने वाला बेबी एकदम हेल्दी पैदा हो और हेल्दी होने के साथ साथ एकदम कलर भी फियर हो तो आप अपनी डाइट पर फोकस कीजिएगा ठीक है चाहे बेटा हो या फिर बेटी हो है तो आपकी उलाद तो आप इन लक्षणों पर 100% कभी भी यकीन ना करें बस यही गुजारिश करती हूं आप से तो गाइस अगर आप हमारी बात से थोड़ा सभी सहमत हैं तो प्यारा सा कमेंट और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सस्क्राइब दोस्तों जरूर कर लें आज की वीडियो करते हैं यहीं समाप्त मिलते हैं नेक्स् इसी टॉपिक पर तब तक के लिए टाटा बाई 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 अपना ध्यान रखें